हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं राशि Rashi ki Recipe में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Homemade Premix, जिससे कि आप बेकरी स्टाइल जो केक है वो घर में बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं। यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि वीडियो बनाने में थोड़ी मेहनत तो जाती है, इसीलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। चलिए हम हमारी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। Let's do cooking.
ढाई सौ ग्राम मैदा, थ्री फोर्थ कप चीनी, one fourth cup cornflour, half cup milk powder, one pinch citric acid, baking powder two teaspoon, baking soda one teaspoon और जीएसएम पाउडर वन टीस्पून।
सबसे पहले हम हमारा केक का प्रीमिक्स बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है मिक्सी का जार। हम यहाँ मिक्सी के जार का यूज़ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सबसे, सबके पास घर में इलेक्ट्रिक ब्लेंडर अवेलेबल नहीं होता है। तो हम मिक्सी के जार में डाल देंगे बेकिंग पाउडर, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। आपको यहाँ बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा जो है वो अच्छी क्वालिटी का यूज़ करना है, जिससे कि आपकी जो केक का टेस्ट है वो अच्छे से आए। अब उसके बाद हम उसमें डाल देंगे जीएसएम पाउडर। जीएसएम पाउडर जो है ये आपको किराना शॉप में इजीली मिल जाएगा। आप उनको बोल दीजिएगा कि जो आइसक्रीम में डालते हैं उसे जीएसएम पाउडर बोलते हैं। तो जीएसएम पाउडर से हमारे केक को एक अच्छे से बाइंडिंग मिलती है, जिससे कि हमारा जो केक है वो काफ़ी फ्लफ़ी बनता है और बहुत ही सॉफ्ट होता है और केक की जो टेस्ट है ये बहुत अच्छी तरीके से आती है। अब हम इसमें डाल देंगे एक पिंच नींबू का पाउडर, इसे हम साइट्रिक एसिड भी कहते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी का बुरादा। चीनी का जो बुरादा है यह आपको बहुत अच्छी क्वालिटी का लेना है। यदि आपके पास चीनी का बुरादा ना हो तो आप घर में चीनी पीस के भी इसे ले सकते हैं। अब हम इसको मिक्सी में अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे।
हमने मिक्सी में हमारे सारे इंग्रेडिएंट को पीस दिया है। अब हम सारे हमारे ये जो इंग्रेडिएंट है इनको हम छान लेंगे। छानना यहाँ बहुत ज़रूरी है। कॉर्नफ्लावर, मिल्क पाउडर और ये है ढाई सौ ग्राम मैदा।
हमने हमारे प्रीमिक्स को तीन बार अच्छे से छान लिया है। अब हम इसे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। आपको अगर आपका जो केक है ये बिल्कुल बेकरी स्टाइल बनाना है तो आप यहाँ इसमें से कोई भी इंग्रेडिएंट स्किप ना करें, तभी आपका जो केक है बहुत अच्छी तरीके से स्पॉन्जी और फ्लफ़ी बनेगा और खाने में भी इसका जो टेस्ट है ये बहुत अच्छी तरीके से आएगा।
प्रीमिक्स हमारा यहाँ बन के रेडी है। अब हम इसको तीन इक्वल पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे, जैसे कि पहला होगा प्लेन प्रीमिक्स, दूसरा होगा हमारा चॉकलेट प्रीमिक्स और तीसरा होगा हमारा रेड वेलवेट प्रीमिक्स। चलिए फिर हम ये दोनों प्रीमिक्स भी बना लेते हैं। हमने उसी प्रीमिक्स से एक कप प्रीमिक्स ले लिया है और वन फोर्थ कप हमने यहाँ कोको पाउडर भी ले लिया है। अब हम इन दोनों इंग्रेडिएंट को अच्छे से छान लेंगे। आप यहाँ इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं। यहाँ हमारा चॉकलेट प्रीमिक्स जो है ये बन के रेडी है। आपको यह ज़रूरत लगे तो आप इसे एक बार फिर से छन्नी में से भी छान सकते हैं। अब हम हमारा रेड वेलवेट प्रीमिक्स भी जल्दी से बना लेते हैं। ये है हमारा प्लेन प्रीमिक्स, ये है हमारा चॉकलेट प्रीमिक्स और हमने, हम यहाँ रेड वेलवेट प्रीमिक्स भी बना लेते हैं। तो एक कप मैंने यहाँ ले लिया है प्लेन प्रीमिक्स, थोड़ा सा बच गया था वो भी हमने ले लिया है। अब हम यहाँ ले लेंगे एक मिक्सी का जार, उसमें हम डाल देंगे हमारा प्लेन प्रीमिक्स, उसी में हम डाल देंगे one fourth cup cocoa powder और ये खाने वाला फूड कलर। अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को मिक्सी में पीस लेंगे या ग्राइंड कर लेंगे।
हमने हमारा रेड वेलवेट प्रीमिक्स को भी मिक्सी में पीस लिया है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। यहाँ हमारे चॉकलेट प्रीमिक्स, वेनिला प्रीमिक्स और रेड वेलवेट प्रीमिक्स बन के रेडी है। आप ये जो प्रीमिक्स है इनको तीन से चार महीने स्टोर करके रख सकते हैं। इनको फ्रिज में स्टोर करने की भी ज़रूरत नहीं है और तीन से चार महीने तक ये बिल्कुल भी नहीं ख़राब होते। और आपको कभी भी केक बनाना हो तो केक प्रीमिक्स लीजिए, उसमें पानी और तेल डालिए और आपका केक आप जल्दी से बेक करने के लिए रख दें। उससे आपको केक बनाने में बहुत ही इजी हो जाएगा और केक जो है वो हमारा बहुत जल्दी से बनके रेडी होगा।